नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। आज जिस पुस्तिका पे हम चर्चा कर रहे हैं वह गीता प्रेस Gorakhpur द्वारा प्रकाशित गोपाल नाम की पुस्तिका है। भगवान् श्रीकृष्ण के चरित्र पर आधारित जो चित्र कथाओं की श्रृंखला है, चार पुस्तिकाएं आती हैं उसके अंतर्गत, उसमें ये दूसरी है। Code 870 है। पहली पे हम वीडियो बना चुके हैं, चैनल पर वो वीडियो उपलब्ध है। इस पुस्तिका में भगवान श्रीकृष्ण की बाल लीलाओं के के संदर्भ में भगवान श्रीकृष्ण द्वारा बलराम की यशोदा के समक्ष शिकायत से लेकर के वत्सासुर उद्धार तक की नौ बाल लीलाओं का सचित्र चित्रण है। पहली जो पहला जो खंड है इसका, जिसका Code 869 है, उसमें भी इस प्रकार से नौ लीलाएं हैं। मूल्य पच्चीस रुपये है। संभवतः मूल्य अभी यही होगा। ये पुस्तिका मैंने कुछ महीने पहले ही ली है, तो मूल्य उसके बाद से नहीं बढ़ा होगा। Kanhaiya जो है वो प्रथम है और मोहन इसके बाद की है इस सीरीज़ में, चित्रकथाओं की श्रृंखला में। सारे कलर्ड पॉलिश्ड पेजेस हैं। आ, पहली कथा मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो, इसमें बलराम जी की शिकायत करने आते हैं भगवान Shri Krishna. गोविंदा का गो प्रेम, इसमें गौ माता की महिमा का भी प्रतिपादन किया गया है संक्षेप में ही इस कथा के अंतर्गत ही। ब्राह्मण पर Shri Krishna कृपा, ये एक आख्यान आया है। वात्सल्य भरा शासन, बंदरों को माखन लुटाना, उखल बंधन, जिसमें आपको यमलार्जुन उद्धार की कथा आ जाती है, और फल बेचने वाली पर कृपा, फिर से गोपाल की गौ पूजा, तो ये भी गौ माता की महिमा गौ पूजा से संबंधित एक और आख्यान आता है इसमें। और उसके बाद अंत में वत्सासुर का उद्धार। तो इस प्रकार ये नौ कथाएं आती हैं। भाषा बहुत ही सरल है और बालक वृद्ध सभी आसानी से पढ़ सके, समझ सकें। फॉन्ट वगैरह, स्पेसिंग वगैरह बहुत क्लियर है। हिंदी में ही है ये सारी पुस्तिकाएं। कुल बीस पृष्ठ हैं इसमें कवर पेजेस को मिला के। तो ये थी कुछ जानकारी गीता प्रेस द्वारा प्रकाशित गोपाल पुस्तिका के बारे में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।